मुझा नमस्कार दोस्तों चोरसिया फ्रेल्म में आपका स्वागत है और आज हमारे पास एक बड़ी ही खुबसूरत सी बाई के है जो कि हीरो की ग्लैमर है चमचमाती ब्लैक कलर में है और ये हीरो ग्लैमर का जो दो ही वर्जन आता है वो ये फर्स्ट ड्रम ब्रेक वाला है और दूसरा जो वर्जन आता है वो डिस्क ब्रेक वाला है सबसे पहले हम बात करते हैं हेड लाइट की बात करें तो हेड लाइट में इसके हेड लाइट पर हेलोजन लैंप लगा हुआ है और यहाँ पर अन होने पर जो छोटी सी लाइट ही यह जलती है और indicator जो लगा हुआ है वो बल्ब वाला ही दोनों side indicator लगा हुआ है और इसका जो मठ guard है आगे वाला design बहुत ही गजब का है आगे जो है silver color में है और पीछे black color में है अगर हम इसके rim की बात करें तो ये alloy wheel में आता है और tubeless आता है तो सबसे बड़ी खास बात यह है कि इसका आगे और पीछे का दोनों का जो टायर है वो ट्यूबलेस है तो कहीं भी पंचर होने पे थोड़ी परिशानी नहीं होगी क्योंकि वो वैसे भी 10-20-50 किलोमेटर निकल जाती है तो आगे हम इंजन की बात करते हैं इंजन में क्या क्या खास खास चीज़े हैं इंजन में जो अगर खास बात हम देखें तो इंजन में लगा है फ्यूल इंजक्टर जो की पहले कुछ सेलेक्टर वर्जन में ही आता था तो अभी बेसिक्स में हर गाडियों में फ्यूल इंजक्टर आ गया है तो इस से जो है जो इस गाड़ी का जो एवरेज है वो बहुत अच्छा हो गया है कम्पनी इसे क्लेम कर रही 55 किलो मेटर पर लीटर का क्लेम कर रही है और साथी साथ इसमें जो एक नया फीचर आया हुआ है वो है आई 3S तो इसकी बड़ी खास बात यह है यह आई 3S जो टेकलोजी है अभी देखे यहाँ पर लाइट जल गई है और यह आटोमेटिक गाड़ी बंद हो गई तो आई 3S की जो लाइट है यहाँ पर जल रही है और इसकी जो स्विच है यह आई 3S लिखा हुआ है यह on है और यहाँ पे इसकी light जल लई है तो अभी गाड़ी बंद हो गई अभी हमने कुछ नहीं करना है अभी जैसे ही हम इसका clutch दबाएंगे वैसे ही गाड़ी start हो जाएगी यह देखिए और यह हमने छोड़ दिया तो बंद हो गई तो जहां भी traffic है जहां पे traffic light लगी होई है या कहीं पे railway का भाटक है उस जगह पे अगर आपको wait करना है या भीड़ भाड़ वाली जगह है तो यह system काम करता है fuel है वो बहुत बचत करता है तो अभी देखिए I3S technology काम कर रही गाड़ी बंद है हमने कुछ नहीं करना है केवाल यह clutch दबाना है यह गाड़ी स्टार्ट हो गई और फिर इसको हम छोड़ देंगे तो अभी अपने आप यह गाड़ी बंद हो जाएगी यह यह बड़ी अच्छी technology है और seat की अगर बात करें तो seat बड़ा ही एकदम बिल्कुल comfortable seat बना रखा है मलग दो क्या तीन लोग भी बैठ सकते हैं वैसे legally दो ही allowed है लेकिन फिलहाल गाओंगी राह में तो लोग बैठी जाते हैं अगर हम tank की बात करें तो इस tank में जो इसके capacity है वो 10 liter की capacity है और जो side mirror है इसका जो design है बहुत ही बढ़िया सदी रखा है electric start आ गया है साथी साथ में किक भी है start करने के लिए और इसके specification की बात करें तो जो odometer है हलांकि ये manual दिया हुआ है इसमें digital भी दिया हुआ है तो trip meter और जो इसका fuel होगरा है वो सब digital दिखाता है अब हम बात करते हैं silencer इसके आवाज की बात करें तो आवाज बहुत ही अच्छा है तो इसकी जो आवाज है बहुत ही दमदार है बड़ी अच्छी आवाज है और कहीं कहीं पलब इसकी आवाज आपको irritate नहीं करते जो इसका sound है वो irritate आपको नहीं करता है अगर हम इसके engine की बात करें तो यह आप जो engine है इसका यह 10.87 PS power जनरेट करता है 7500 rpm और 10.6 LM torque जनरेट करता है 6000 rpm तो यह भी एक बड़ी अच्छी बात है कि engine बहुत ही refined है और एक साथ हो आपको दिखा दो कि इसके silencer में Catholic converter लगा हुगा है तो इससे क्या है कि जो pollution है वो बहुत कम हो जाता है तो आने वाले future में जो pollution है वो इन गाडियों का बहुत कम होगा जो की eco friendly होगा environment के लिए बहुत अच्छा है और दूसरी बात यह है कि इस गाड़ी में जो पीछे की LED light है वो भी बहुत अच्छी दी होई ह तो overall जो गाड़ी का हमने देखा बहुत ही अच्छा है बहुत मज़ा आ रहा चला करके वीडियो का end करते हैं यही पे और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देजे वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसको share कर सकते है अपने दोस्तों को और आप हमारे चैनल पे अ इसे के साथ थैंक्यू बाबाय ऑल्वेज वेर हेलमेट